Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी जो सिचुएशन चल रहा है हम सब इससे वाकिफ़ हैं। इसमें हमें धैर्य के साथ अपनी स्टडी भी कंटिन्यू रखनी होगी, क्योंकि ऐसे बहुत से नीट एस्पिरेंट हैं जो खुद इस बीमारी से परेशान हुए हैं या फिर उनके परिवार में किसी न किसी सदस्य ने ज़रूर ये परेशानी का सामना किया है। मालूम उसी को चलता है जो ये परेशानी झेल चुका है। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आपको पहले ही सावधानी रखनी है। मैं भी इसकी चपेट में आ चुका हूँ, यानी कि मेरे को भी 2 अप्रैल को कोरोना हो चुका था। तो मैं इस बात को भली भांति जानता हूँ कि जिस पर बीतती है उसी को मालूम चलता है। लेकिन अगर इंसान पहले से ही सतर्क रहें तो चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। थोड़ी सी लापरवाही मेरी भी ये रही। पिछले साल हमने कोरोना के समय बड़े स्तर पर काम किया था, मगर इस साल मैंने अपने लेवल पर ही लोगों को मास्क बांटना और उनको समझाना कि घर से बाहर न निकलें, ये आप घर के अंदर ही रहें, तो इस प्रकार की सलाह देना मैंने लोगों को शुरू किया था। इसी बीच मेरी कहीं ना कहीं कोई लापरवाही रह गई और उसी लापरवाही ने मेरे को कोरोना पॉजिटिव बना दिया। तो दोस्तों, आप मेरे बच्चों जैसे हैं, इसको नॉर्मल मत लो। आप अपने सुरक्षा के साथ साथ अपने परिवार की सुरक्षा भी करना आपका दायित्व है। और अगर आप कहीं ना कहीं इसमें इफ़ेक्ट होते हैं तो आपकी कम से कम पंद्रह दिन की स्टडी तो लॉस हो ही जाएगी। अगर आप इससे इफ़ेक्टेड हैं तो आपको धैर्य रखना होगा, क्योंकि समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपको घबराना बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपकी दस पंद्रह दिन की स्टडी लॉस भी हो जाती है तो बिल्कुल टेंशन नहीं लें। अभी नीट की तैयारी के लिए सफिशेंट समय है। दो तीन महीने में दस पंद्रह दिन की स्टडी आराम से कवर हो जाएगी। तो दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो के अंत में यही कहना चाहूँगा कि आपको सतर्क रहना है और घर से बाहर बिल्कुल भी नहीं रख निकलना है। बचाव ही उपाय है। और अगर आप कोरोना पॉजिटिव हो भी गए तो प्रीकॉशन के साथ अपना इलाज करवाना है। और अगर इस दौरान आपकी स्टडी डिस्टर्ब भी होती है तो आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, आप ज़रूर इसको कवर कर लेंगे। बस धैर्य के साथ आपको काम लेना है। मुझे उम्मीद है मेरे को एक अपनी फैमिली का हिस्सा मानते हुए मेरी इन बातों पर आप ध्यान रखेंगे, लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि छोटी सी लापरवाही आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। घटना घटने के बाद ही कहानी बनती है और हम बाद में पछताते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, ऐसा करना चाहिए था। वो बाद में बातें होती हैं इस प्रकार की। तो बच्चों, मेरा कहना यही है कि आपको इस समय बिल्कुल सावधानी और धैर्य के साथ में काम लेना है और अपने व अपने परिवार को सेफ रखना है। इसी आशा और विश्वास के साथ मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करते हुए नेक्स्ट में आपसे फिर मिलूँगा। तब तक के लिए जय हिंद।